अनुछेत 370 को लेकर अभी तक विवात थमा नहीं है अनुछेत 370 खत्म हो चुका है बाव जूदिस के इस अनुछेत को लेकर ऐसे बयान दिये जा रहे हैं जो देशित में नहीं है जम्मो कश्मीर के पूर मुख्यमंतरी और नेशनल कॉन्फरेंस के नेता फारुक अब्दुला ने आज कहा कि उन्हें उम्मीद है कि चीन के समर्थन से जम्मो कश्मीर में फिर से अनुछेत 370 लागू किया जाएगा फारुक अब्दुल्ला कहते रही के अनुच्छे 370 और अनुच्छे 35 को दोबारा लागू करवाने और जम्मु कश्मीर को राज्य का दर्जा दिलवाने के लिए वो प्रतिबद हैं संसत के मानसून सत्र के दौरान फारुक अब्दुला ने जम्मु कश्मीर में 5 अगस्त 2019 से पहले किस्ति बहाल करने की मांगी थी फारुक अब्दुल्ला का कहना था कि कश्मीर में जो हालात हैं उस पर बोलने के लिए हमने संसत भवन में समय मांगा लेकिन हमको समय नहीं दिया क्या देश की जनता को पता चले कि वास्तों में लोग कैसे रह रही हैं और वहां की स्थिती क्या है क्या वो बाकी मुल्क के साथ आगे बढ़े हैं या पीछे गए हैं संसत अत्र के दोरान फारुक अब्दुल्ला ने कहा था कि कश्मीर में अब भी हाला सुध्रे नहीं है बाकी देश में इंटरनेट 4G इस्तमाल कर रही हैं 5G आने वाला है लेकिन वहां पर अब भी 2G से लोग काम चला रही है ऐसे कैसे नौजवान आगे बढ़ेगा वहां के हालात के बारे में देश को बताना चाहते हैं दूसरे लोगों को जो सुविधाई मिल रही हैं वो हमारे यहां क्यों नहीं दे रहे हम कैसे आगे बढ़ेंगे जमाना बदल गया है फारुक अब्दिल्ला का कहना है कि उन्हें शक है कि यदि किसी दिन ऐसा तूफान आएगा उसको रोक नहीं सकेंगे फारुक अब्दिल्ला ने लोक सभा में कहा है कि भारत को पाकिस्तान के साथ बाच्चीत करनी चाहिए जिस प्रकार चीन के साथ बाच्चीत की कोशिश की जा रही है उसी तरह से उलजे हुए मुद्दो पर पाकिस्तान के साथ चर्चा होनी चाहिए गौर्टलवे की मोधी सरकार ने 5 जुलाई 2019 को जम्मू कश्मीर में विशेश दर्जा देने वाले अनुच्छे 370 के अधिकतर प्रापधानों को निश्व प्रभावी कर दिया था पाकिस्तान और उनके साथी चीन ने इसका विरूद किया था हाला कि भारत ने उन्हें देश के आंतरिक मामलों में दखल नहीं देने की जेताव निदी थी फारुक अब्दुल्ला जम्मू कश्मीर में 5 अगस्त 2019 से पहले की इस्ति बहाल करने की मांग कर रही है उन्होंने संसत के मौन्सून सत्र में भी इसमुद्दे को उठाया लोग सभा में अपनी बात रखते हुए फारुक अब्दुल्ला ने कहा है कि जम्मू कश्मीर की इ आज ऐसी है जहां प्रगती होनी चाहिए वहां प्रगती नहीं है उन्होंने कहा है कि आज भी हमारे बच्चे और दुकानदारों के पास फोर जी फैसिलिटी नहीं है जो हमारे पास हिंदुस्तान की बाकी जगों पर है वह तालीम कैसे ले सकते हैं जबकि सब कुछ आज झाज दो